मेरे प्यारे दोस्तों, मैं आप सबके बीच लेके आया हूँ cits entrance exam की, जो कि अब cits entrance exam अभी की वैकेंसी आने वाली है। जो विद्यार्थी cits करना चाहते हैं उनके लिए यह सुनहरा मौका है। और क्या कहते हैं, यह ट्रेड फिटर Turner Machinist के लिए है। और क्या कहते हैं, इसमें डेली एक प्रैक्टिस सेट Trade Theory और मैथ के प्रैक्टिस सेट कराए जाएंगे। अगर चैनल पर नए हैं तो चैनल को लाइक और सब्सक्राइब जरूर करिएगा। चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करना ना भूलिए। हमारा फर्स्ट क्वेश्चन है, एक्स के रूप में चिन्हित भाग का नाम क्या है? क्वेश्चन है, एक्स के रूप में चिन्हित भाग का क्या नाम है? यहाँ पर जो एक्स के रूप में टिक किया गया है, इस भाग का हमें नाम बताना है। इस भाग का क्या नाम है? ऑप्शन ए है क्लैंप, ऑप्शन बी है टेबल या तालिका, ऑप्शन सी है टूल हेड, ऑप्शन सी है डी है बंट बारी झांडी, या आप इंग्लिश में इसका हिंदी तो बहुत ज़्यादा वो है दिया गया है स्प्लिट बुश। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी तालिका। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, जो एक्स के रूप में चिन्हित किया गया उस पार्ट का नाम पूछना है, इसका नाम क्या है? तालिका। B is right answer. Next question देखते हैं। हमारा अगला क्वेश्चन है, हमारा अगला क्वेश्चन है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, स्लाटिंग मशीन का कौन सा भाग उपकरण रखता है? क्वेश्चन है, स्लाटिंग मशीन का कौन सा भाग उपकरण रखता है? ऑप्शन है ए क्लैंप्स, ऑप्शन बी है टूल हेड, ऑप्शन सी है टूल पोस्ट, इसको कहते हैं उपकरण स्तंभ, कॉलेट चक। इसका राइट आंसर हो जाएगा option number C tool post, उपकरण स्तंभ जो है कहते हैं। स्लाटिंग मशीन का कौन सा भाग उपकरण रखता है? जो है टूल पोस्ट उपकरण स्तंभ रखता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। हमारा अगला क्वेश्चन है, अगला क्वेश्चन है यहाँ पर एक्स के रूप में तीसरा क्वेश्चन हमारा, एक्स के रूप में चिन्हित भाग का क्या नाम है? यहाँ पर मैं आप सभी को दिखाना चाहता हूँ, इस जो एक्स के रूप में चिन्हित भाग है उसका नाम बताना है। जो एक्स के रूप में चिन्हित है उसका नाम क्या है? ऑप्शन है ए बिस्तर, ऑप्शन ए है बेड या बिस्तर, इंग्लिश में बेड कहते हैं और हिंदी में बिस्तर बेड। ऑप्शन बी है रैम, ऑप्शन सी है सैडल, ऑप्शन डी है पार स्लाइड। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी सैडल कहते हैं। ये जो एक्स के रूप में टिक किया गया है इस पार्ट का हमें क्या करना है, नाम बताना है। ये जो है स्लाटर मशीन का हिस्सा है, इसका जो है सैडल जो है इसका नाम क्या है, सैडल नाम है इसका। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। हमारा अगला क्वेश्चन है, क्वेश्चन है, स्लाटर में रैम का अभिन्न अंग कौन सा है? क्वेश्चन है, स्लाटर में रैम का अभिन्न अंग कौन सा है? ऑप्शन है ए स्तंभ, ऑप्शन बी है टूल हेड, ऑप्शन सी है पार स्लाइड जिसी जिसको क्या कहते हैं क्रॉस स्लाइड, ऑप्शन डी है टूल होल्डर औजार धारक। इसका राइट आंसर हो जाएगा option number B tool head. Slotter में रैम का अभिन्न अंग जो है टूल हेड है। इसका राइट आंसर हो जाएगा option number B. Next question देखते हैं, हमारा अगला क्वेश्चन है, हमारा अगला क्वेश्चन है, स्लाटिंग मशीन के ड्राइविंग तंत्र में कौन सा भाग होता है? क्वेश्चन है, स्लाटिंग मशीन के ड्राइविंग तंत्र में कौन सा भाग होता है? ऑप्शन है ए बेड, ऑप्शन बी है रैम, ऑप्शन सी है कॉलम या स्तंभ इसे कहते हैं, ऑप्शन डी है गियर बॉक्स। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी स्तंभ। जो है स्लाटिंग मशीन के ड्राइविंग तंत्र में जो है का ड्राइविंग तंत्र में कौन सा भाग होता है? जो है स्तंभ होता है। इसका राइट आंसर हो जाएगा option number C. Next question देखते हैं, हमारा अगला क्वेश्चन है, क्वेश्चन है स्लाटिंग मशीन के फीड तंत्र में एक्स के रूप में चिन्हित भाग का क्या नाम है? ये जो है ड्राइंग जो दी गई है यह स्लॉटिंग मशीन से है। स्लॉटिंग मशीन में फीड तंत्र के एक्स के रूप में चिन्हित भाग का क्या नाम है? ये जो एक्स के रूप में चिन्हित किया गया है इस पार्ट का हमें क्या करना है, नाम बताना है। यह ऑप्शन है ए फ्यूज, ऑप्शन बी है कैम की नाली, ऑप्शन सी है शाफ्ट पहिया, ऑप्शन डी है कनेक्टिंग छड़। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी कैम की नाली। कैम की नाली जो है एक्स के रूप में जो है चिन्हित किया गया उसे कैम की नाली कहते हैं। B is right answer. Next question देखते हैं, हमारा अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर सात देखते हैं। स्लाटर में ड्राइविंग तंत्र का कौन सा भाग स्लेटेड लिंक को रैम से जोड़ता है, जोड़ रहा है? क्वेश्चन है, स्लाटर में ड्राइविंग तंत्र का कौन सा भाग स्लेटेड लिंक को रैम से जोड़ता है? ऑप्शन है ए संपर्क, जिसको क्या कहते हैं लिंक, ऑप्शन बी है हिंज, हिंज जिसको कहते हैं काज, ऑप्शन सी है पीवेट प्रधान आधार, ऑप्शन डी है स्लाइडिंग ब्लॉक फिसलने वाला का ब्लॉक। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए लिंक जो है कहते हैं। स्लाटर मशीन में, स्लाटर में ड्राइविंग तंत्र का कौन सा भाग स्लेटेड लिंक को रैम से जोड़ता है? जो स्लेटेड लिंक को रैम से जो जोड़ता है वह हम आता है हमारा होता है लिंक संपर्क। इसका राइट आंसर हो जाएगा option number A. Next question देखते हैं, हमारा अगला क्वेश्चन है।
क्वेश्चन है, किस प्रकार का टूल हेड टूल को रिटर्न स्ट्रोक पर काम करने से दूर जाने की अनुमति देता है? क्वेश्चन है, किस प्रकार का टूल हेड टूल को रिटर्न स्ट्रोक पर काम से दूर जाने की अनुमति देता है? ऑप्शन ए घूर्णन उपकरण सिर, rotating tool head. Option B है extension tool head. Option C है रिवॉल्विंग टूल हेड, राहत देने वाला टूल हेड। ऑप्शन डी है pin type tool head, plain type tool head, plain type tool head. इसका राइट आंसर हो जाएगा option number C revolving tool head, राहत देने वाला टूल हेड जो है कहते हैं। किस प्रकार का टूल हेड टूल को रिटर्न स्ट्रोक पर काम से दूर जाने की अनुमति दे, जो काम से दूर जाने की अनुमति देता है वो है रिवॉल्विंग टूल हेड, राहत देने वाला टूल हेड जो है काम से दूर जाने की अनुमति देता है। इसका राइट आंसर हो जाएगा option number C. Next question देखते हैं। क्वेश्चन है निम्नलिखित में से, नौवां क्वेश्चन है हमारा, निम्नलिखित में से कौन सा टूल हेड कौन सा टूल हेड बड़े व्यास की नौकरियों में स्लॉटिंग के लिए उपयोग किया जाता है? क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा टूल हेड बड़े व्यास की नौकरियों में स्लॉटिंग के लिए उपयोग किया जाता है? ऑप्शन है रोटेटिंग टूल हेड, घूर्णन उपकरण सिर। ऑप्शन बी है extension tool head. Option C है रिवॉल्विंग टूल हेड, राहत देने वाला टूल वाला टूल हेड। ऑप्शन डी है प्लेन टाइप टूल हेड। यह इसका राइट आंसर हो जाएगा option number B extension tool head. B is right answer. Next question देखते हैं, हमारा अगला क्वेश्चन है, अगला क्वेश्चन है, परिशुद्धता स्लॉटिंग मशीनों में किस प्रकार के टूल हेड का उपयोग किया जाता है? क्वेश्चन है, which type of tool head is using in precision slotting machine. परिशुद्धता स्लॉटिंग मशीन में किस प्रकार के टूल हेड का उपयोग किया जाता है? ऑप्शन है ए प्लेन टूल हेड, सादा उपकरण सिर। ऑप्शन बी है रोटेटिंग टूल हेड, घूर्णन घूर्ण उपकरण सिर। ऑप्शन सी है extension tool head. Option D है रिवॉल्विंग टूल हेड, राहत देने वाला टूल हेड। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी घूर्णन उपकरण सिर, रोटेटिंग टूल हेड। जो परिशुद्धता स्लॉटिंग मशीनों में किस प्रकार के टूल हेड का प्रयोग किया जाता है, जिसमें घूर्णन उपकरण सिर टूल हेड का उपयोग किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, हमारा अगला क्वेश्चन है, क्वेश्चन है स्लाटर में प्रयुक्त टूल हेड का नाम बताना है। ये जो स्लाटर की, ये एक प्रकार स्लाटर की ड्राइंग है, इसमें टूल हेड का नाम बताना है। इसमें टूल हेड जो है ये वाला पार्ट है, इसका नाम बताना है। ऑप्शन है A extension tool head, option B है घूर्णन उपकरण सिर, ऑप्शन सी है बॉक्स प्रकार टूल हेड, ऑप्शन डी है राहत देने वाला tool head, revolving tool head. इसका राइट आंसर हो जाएगा option number A extension tool head. ये जो है स्लाटर मशीन के में प्रयुक्त होने वाले प्रयुक्त टूल हेड का नाम बताना। ये जो स्लाटर मशीन का हिस्सा है, इसके टूल हेड का क्या नाम है? इसका नाम है extension tool head. A is right answer. Next question देखते हैं, हमारा अगला क्वेश्चन है, क्वेश्चन है स्लाटर में टूल हेड का नाम क्या है? यह जो है स्लाटर में टूल हेड का नाम क्या है? ये जो ड्राइंग दी है है ये स्लाटर का है, इस टूल हेड का क्या नाम है? ऑप्शन है ए रोटेटिंग टूल हेड, घूर्णन उपकरण सिर, option B extension tool head, option C है रिवॉल्विंग टूल हेड, राहत देने वाला टूल हेड, ऑप्शन डी है प्लेन टाइप टूल हेड। इसका राइट आंसर हो जाएगा option number A rotating tool head, घूर्णन उपकरण सिर। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, हमारा अगला क्वेश्चन है, अगला क्वेश्चन है हमारा शाफ्ट का प्रकार क्या है? यह जो है Cits Entrance exam में ये सब सारे क्वेश्चन पूछे गए हैं बारी बारी से। आ, क्या कहते हैं, इस शाफ्ट का प्रकार क्या है? ये जो शाफ्ट दी गई है, ये ड्राइंग दी है, ये शाफ्ट की ड्राइंग है, ये इस शाफ्ट का क्या नाम है? ऑप्शन है ए प्लेन शाफ्ट, सादा शाफ्ट, ऑप्शन बी है विभाजित शाफ्ट, ऑप्शन सी है दांतेदार दस्ता, ऑप्शन डी है कुंजी के साथ दस्ता। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी विभाजित shaft, B is right answer. Next question देखते हैं, हमारा अगला क्वेश्चन है, क्वेश्चन है शाफ्ट का नाम क्या है? ये जो ड्राइंग दी है ये शाफ्ट की ड्राइंग है, इस ड्राइंग का नाम बताना है, ये कौन सा शाफ्ट है या किस प्रकार का शाफ्ट है। ऑप्शन है ए सादा दस्ता, ऑप्शन बी है विभाजित शाफ्ट, ऑप्शन सी है दांतेदार दस्ता, ऑप्शन डी है कुंजी के साथ दस्ता। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी दांतेदार दस्ता, C is right answer. Next question देखते हैं, हमारा अगला क्वेश्चन है, क्वेश्चन है तेल की संपत्ति क्या है जो धातु को धातु पर एक तैलीय त्वचा छोड़ती है? क्वेश्चन है, तेल की संपत्ति क्या है जो धातु पर एक तैलीय त्वचा त्वचा छोड़ती है? ऑप्शन है ए चाटुकारिता, ऑयलनेस, ऑप्शन बी है चिपचिपापन, ऑप्शन सी है अग्निबिंदु, फायर पॉइंट, ऑप्शन डी है फ्लैश पॉइंट। इसका राइट आंसर हो जाएगा option number A, A is right answer, चाटुकारिता, ऑयलनेस। तेल की संपत्ति क्या है जो धातु पर एक तैलीय त्वचा छोड़ती है? यह जो है चाटुकारिता, चाटुकारिता है जो धातु पर तैलीय त्वचा छोड़ती है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, हमारा अगला क्वेश्चन है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, तेल की संपत्ति क्या होती है? क्वेश्चन है तेल की संपत्ति क्या होती है? ऑप्शन है ए अग्निबिंदु, ऑप्शन बी है बिंदु डालना, ऑप्शन सी है फ्लैश पॉइंट, ऑप्शन डी है क्वथनांक। इसका राइट आंसर हो जाएगा option number C flash point. जो तेल की संपत्ति हमारी होती है यह फ्लैश पॉइंट होती है। B C is right answer. Next question देखते हैं, हमारा अगला क्वेश्चन है। क्वेश्चन है तेल की संपत्ति क्या है जो तेल असर सतह से निचोड़ने के साथ उच्च दाब दबाव के साथ खड़ा हो सकता है? क्वेश्चन है तेल की संपत्ति क्या है जो तेल असर सतह से निचोड़ने के साथ उच्च दाब के साथ खड़ा हो सकता है? ऑप्शन है ए ऑयलनेस, ऑप्शन बी है चिपचिपापन, ऑप्शन सी है बिंदु डालना, ऑप्शन डी है फ्लैश पॉइंट। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी चिपचिपापन। तेल की संपत्ति क्या है जो तेल असर सतह से निचोड़ने के साथ उच्च दबाव के साथ खड़ा हो सकता है? यह जो है चिपचिपापन है। बी को viscosity, B is right answer. Next question देखते हैं, हमारा अगला क्वेश्चन है। क्वेश्चन है हमारा कौन क्वेश्चन है कौन सा उपकरण बल फीड स्नेहक के लिए एक उदाहरण है? क्वेश्चन है कौन सा उपकरण बल फीड स्नेहक के लिए एक उदाहरण है? ऑप्शन है ये ग्रीज गन, ऑप्शन बी है चैन का तेल, ऑप्शन सी है अंगूठी का तेल लगाना, ऑप्शन डी है विंकली आयलर। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए ग्रीज गन। कौन सा उपकरण बल फीड स्नेहक के लिए उदाहरण एक उदाहरण बल फीड के लिए जो है एक स्नेह बल फीड स्नेहक के लिए जो है ग्रीज गन एक उदाहरण है। B is A is right answer, A इसका राइट आंसर हो जाएगा option number A. Next question देखते हैं, हमारा अगला क्वेश्चन है।
क्वेश्चन है, स्नेहक की विधि क्या है? ये जो ड्राइंग दी गई है, ये ड्राइंग में स्नेहक की विधि है। इस स्नेहक की विधि क्या है, इसका नाम बताना है। इस पर लैस विधि, ऑप्शन बी है गुरुत्वाकर्षण फीड विधि, ऑप्शन सी है निरंतर तेल फीड विधि, ऑप्शन डी है हाथ पंप द्वारा दबाव फीड। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, हाथ पंप द्वारा दबाव feed, pressure feed by hand pump. यह जो है स्नेहक विधि है, जो है हैंड पंप, ये इसको क्या कहते हैं, हाथ से जब हम प्रेस करेंगे तो हर जगह ऑयल पहुंच जाएगी। यह प्रेस फीड हैंड पंप है, यह जो है हाथ पंप द्वारा दबाव फीड है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, आज का हमारा लास्ट क्वेश्चन है। अगर वीडियो अच्छा लगेगा तो चैनल पर को लाइक और सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। आज का हमारा लास्ट टॉप लास्ट क्वेश्चन है। क्वेश्चन है, ऊर्ध्वाधर आंदोलन के अलावा किस स्लॉटिंग मशीन को क्षैतिज गति प्रदान की जाती है? क्वेश्चन है, ऊर्ध्वाधर आंदोलन के अलावा स्लॉटिंग मशीन की क्षैतिज गति प्रदान की जाती है। ऑप्शन है travelling slotting machine, option B है locomotive frame slotting machine, option C है मर स्लॉट मशीन, ऑप्शन डी है pro precision tool room slotting machine. इसका राइट आंसर हो जाएगा option number A travelling slotting machine, A is right answer. जो ऊर्ध्वाधर आंदोलन के अलावा किसी स्लॉटिंग मशीन को क्षैतिज गति प्रदान करता है वो जो है ट्रेवलिंग स्लॉटिंग मशीन। आज का हमारा टॉपिक यहीं से ख़त्म होता है। मैं कल नेक्स्ट अगले टॉपिक से अगला क्वेश्चन से आज हमारा ट्वेंटी क्वेश्चन तक हो गया, नेक्स्ट वीडियो में ट्वेंटी वन क्वेश्चन से स्टार्ट होगा। अगर आप सभी को वीडियो अच्छा लगेगा तो चैनल पर नए हैं तो चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। धन्यवाद। इसमें क्या कहते हैं, Cits Entrance exam की पूरी तैयारी कराई जाएगी आपको। मैं बता दूं आपको कानपुर कॉलेज में मशीनिस्ट फिटर टर्नर के लिए जो है कानपुर अगर कॉलेज के लिए जो है आपको कम से कम मशीनिस्ट के लिए कम से कम सत्तर नंबर होने चाहिए और फिटर के लिए फिटर के लिए कम से कम एट्टी प्लस होना चाहिए। और क्या कभी-कभी मेरिट डाउन भी हो जाती है। और टर्नर के लिए जो है टर्नर के लिए भी कम से कम सेवेंटी से सेवेंटी फाइव पर तक नंबर होना चाहिए, तभी आपको कानपुर कॉलेज मिल पाएगा। अगर चैनल पर नए हैं तो चैनल को लाइक और सब्सक्राइब जरूर करिएगा। धन्यवाद।